अस्सालाम वालेकूँ, Welcome to GDL Mentor, मैं हूँ आपका Teacher वली तकरम So guys, आज हम लोग Color Replacement Tool की मजीज जो Properties हैं, उसके उपर डिस्कस करेंगे कि Color Replacement Tool की जो Properties हैं, वो हर एक Image के उपर एकज़सी रहती हैं या मुख्लिफ होती हैं तो वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, एंड तक जुरूर देखिएगा, इंशाला आपको आज कलर रिप्लेस्मेंट टूल मुकमल तरीके से समझ आजेगी, कि आप हर इमिज के उपर अपने कलर किस तरह अपलाई कर सकते हैं, और हम चलते हैं वीडियो की तरफ हमने कलर रिप्लेस्मेंट टूल अपलाई किया अपनी इमिज के लिए, हम इसको स्लेक कर लेते हैं, अब इसकी ये सारी हमारे पास प्रोपटीज हैं, सबसे पहले हम इसके मोड्स देख लेते हैं, मोड में हमरे पास सबसे पहला है हीउ, अब हीउ क्या करता है, हीउ आपकी इ आपको पता हैं डार्क हो जाता है तो वह डार्क पार्ट और जहां पर लाइट टwh Dank तो झारे लिए ओंपर पार ने एक सі लिए खनौन में अच्छ लेंस से लगते है तो दोनों कलर कॉष स्पों करने की कोशिश करता है तो इस किस तरह फिल मैं यहाँ पर like green color ले लेता हूँ ठीक है अब यह green color मैंने इसके उपर apply करना है simply मैं सिर्फ इसके उपर drag करूँगा और आपको color मिल जाएगा कुछ इस तरीके से अब आपको clear हो गया कि hue ने सारी जगा पर color किया है उसके light part के उपर भी उसने color effect थोड़ा थोड़ा सा छोड़ा पना है अब आगे हम चलते हैं आगे हमारे पास option है saturation की अब saturation क्या करता है saturation जो है वो आपके color को mix कर देता है मतलब जो dark part है और light दोनों को mix करके आपके color करता है अब यह देखे हैं अब मैं इसके उपर saturation कर रहा हूँ लेकिन इसके उपर वो हो नहीं रहा उसकी वज़ा saturation हमेशा जो dark part होता है ठीक है उसके उपर color आपका replace करेगा है अब आप देख सकते हैं कि image के back side पे color हो रहा है उस मेरी जो parrot है पेरिड के blue color पे color नहीं हो रहा है उसके जो back पे पीछे जो dark side है ठीक है वहाँ पर इसकी saturation सारी हो रही है आप saturation को इस तरह यूज़ कर सकते हैं अपने background पे कहीं पर dark side है वहाँ पर आप इसको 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 इस इस ने पूरा कलर ही कर देता है आपकी इमिज के उपर, किस तरह अब यह देखें, बैस सिंपली यहां पर थोड़ा सा आपको करके दिखा देता हूं, अब आप यह देख सकते हैं, कि उसने फरक नहीं किया, ना तो डार्क का, ना लाइट था, उसने सिर्फ एक कलर जो है, वो रिप्लेस कर दिया, उसके उपर कलर डाल दिया है, उसमें हमारा बैगराउंड भी बीच में उसने डिटेक कर लिया है, उसने हमारी इमिज के डार्क पार्ट को, लाइट को, सारों को उसने color कर दिया हूए, तो color option जो है वो सिर्फ आप just color paste करते हैं, वो saturation नहीं कर सकता, वो hue नहीं कर सकता, मतलब दोनों में फरक नहीं करेगा कि क्या part dark है, क्या part light है, आगे हम चलते हैं, हमारे पास luminosity है, अब luminosity क्या काम करती है, luminosity आपके light part के उपर काम करती है, और उसको gray scale में ले जाती है, like this, अगर मैं यहां पर करता हूँ, उसे सारा जो color light part था, light color में, उसने उसको detect किया, और एक color सा इस तरह उपर अपड़ाई कर दिया, जहां जहां पर हमारा light color था, वहां पर color आ गया, जहां पर dark side थी, वहां पर आप देख सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा सा वहां पर color dark है, तो luminosity आपका color इस तरह फिल करती है, अब आगे हमारे पास तीन option आ जाती है, अब यह क्या है, sampler है किसी इसका continuously का, मतलब आपने color एक जगा से जो pick किया है, वो मुसलसल आगे color अपने आप automatically select करता जाएगा, फिर आगे यह क्या है, यह sampler है, once का, मतलब एक आपने color का पिक करना है, और यह हमारे पास क्या अपना background सुच करने के लिए, मतलब आपका जो color आप खुछ select करेंगे, सिरफ वो ही color वो select करके उसके उपर apply करेगा, और वो दूसरा color को यह apply नहीं कर सकता, अब इनकी option के लिए हमारे पास एक और ही बीज़, मैं उसके उपर apply करता हूँ, अब hue हम रखेंगे, आप लोगों ने भी most of the time hue रखके ही अपनी image को color करना, hue रखने के बाद आपकी image के उपर color apply जब आप करेंगे, वो अच्छे तरीके से apply हो जाता है, अब मैं यहाँ पर continuously color को apply करता हूँ, कि वो मुसलसल चलता रहेगा, मैं यहाँ पर color select कर color जो है, वो continuously चलता रहेगा, मैं जिस भी image के उपर जाँगा, मेरे पास यह image तीन पार्ट में, मेरे पास capsicum पड़े है, तो यह तीनों के उपर color equally करता जा रहा है, shade के हिसाब से, अब मैं अगर once ले लेता हूँ, once लिया मैंने select किया green के उपर, पहले मैंने green के उपर click किया और मैं drag करता हूँ, नीचे आता हूँ, अब आप यह देख सकते हैं, मैं yellow के उपर मैंने drag है, click है, मगर वो color नहीं कर रहा, अगर मैं वापस उपर green की side पर जाता हूँ, तो यह दुबारा से color अपलाई होना शुरू हो गया, मैं नीचे आता हूँ, color नहीं कर रहा, ठीक है, इस तरह आपकी image जिसको आप पहले select करेंगे, वो color select करके उसके उपर ही apply करेगा, उसके आज़ पास कौन से color है, वो उनको deduct नहीं कर सकता, आगे हमारे पास है sampler, अब यह sampler क्या है, background सुच करने के लिए, आपके पास एक color होता है foreground, एक होता है background, अब हमने background color के अंदर मैंन yellow color ले लिया, अब यह yellow का मतलब क्या है, अब इस image में या इस image में, यह दो capsicum के अंदर अगर yellow color मुझूद होगा, तो यह yellow background आपका yellow color के उपर ही apply होगा, अगर आप यहां से इसको background color सुच कर लेते हैं, अगर जिस तरह मैंने यहां पर green पे click किया, मैं drag किया, कोई implement नहीं ह set करने के लिए हम एक image और ले लेते हैं, कि हम जिस तरह हमें पता लग दे के limits के आउती है, limits को आप अच्छे तरीके से apply कर सकते हैं, अब हमारे पास continuous है, अब यह क्या करता है, अब आपने यहां पर apply करना है कोई भी color, like मैं यहां पर ले लेता हूँ, pink color, ठीक है, अब pink color ल रखनी है कि जो आप लोगों को easy लगे, मैं यहां पर apply करता हूँ, कि color मेरा मुस्तकिल आगे चलता रहे, ठीक है, उसमें continuously आती रहे, hue करके मैं यहां पर click करता हूँ, click करके मैं आगे जाता हूँ, अब आप यह देख सकते है, black partner थोड़ा सा zoom करके आप दिखाऊ, pink color यहां यहां पर तो apply हो रहा है, ठीक है, इस जगा पर apply हो रहा है, लेकिन यह black के उपर apply नहीं हो रहा, ठीक है, आपका जहां जहां पर यह blue color है, सिर्व उसी के अंदर ही आपका यह color replace होता रहेगा, clear हो गया, अगर मैं यहां पर इसको change कर लेता हूँ, discontinuous कर लेता हूँ, अब इस जिदर जिदर जाता रहूँगा, उसमें कोई रुकावर्ट नहीं आई यहां पास, अब आप यह देख सकते हैं, यह color मुस्तकिल मेरा चलता गया, उसमें रुकावर्ट नहीं आई, अगर black color बीच में आ भी न, तो उसके उपर भी pink का shade आना शुरू हो गया, आप यह देख यह option है, आपके पास अगर कोई image है, उसके edge point आपको clear करके आपने उसको color करना है, कि आप इसके edges से आप बाहर ना जाए आपका color, तो आप इसकी setting को रख लेते हैं, हम कोई भी color अपला ही करते हैं, जैसे red के उपर मैं blue करता हूँ, अब यहां पे मैं करता हूँ, अब आप आपके देख सकते हैं, कि उसके edge के उपर हमारा color बिल्कुल भी नहीं जा रहा, black border पे हमारा color बिल्कुल भी नहीं जाएगा, क्योंकि वो हमने उसको find edges कर लिया, कि वो खुदी art of edges को find करता है, कि आपके image के edge point कहां कहां पर है, वहां पर वो color अपलाई नहीं करेगा, अब tolerance करते हैं, कि tolerance क्या चीज़ है, ठीक है, tolerance को ज्यादा करके और कम करके आप किस तरह image के उपर effect कर सकते हैं, उसके लिए हम एक image और open कर लेते हैं, हमारे पास यहां पर कुछ sample है, अब इन sample के उपर हमने color apply करना है, ठीक है, मैं यहां पर color ले लेता हूँ, red color ले लेता हूँ, आप tolerance तकरीवन 25 के करीब रख ले, ठीक है, 25 रखने के बाद अब मैंने यहां पर click करना है, find edges को मैंने खतम करके, continue case कर लेना ताके मेरा color आगे मुस्तकिल चलता रहे, अब मैंने यहां पर click किया, इस image के उपर, ठीक है, इस जो sample है, इस पर click किया और मैं आगे चलना कम कम करते करते, आइस्ता इस्ता कम होना शुरू हो गया, अगर मैं यहां टोलरंस और कम कर लेता हूँ, तकरीवन 5 के करीब कर लेता हूँ, मैं यहां पर color अपलाई किया, इस image के उपर, और जैसी मैं यहां पर आया, और कम हो गया, यहां पर आया, और कम हो गया, यहां पर बिल्कुल खतम हो गया हुआ है इस तरह आप tolerance को कम करके अपरी image के उपर apply कर सकते हैं जहां पर आपको color चाहिए और जहां पर आपको color नहीं चाहिए आगे हम चलते हैं कि anti-aligns क्या है anti-aligns के लिए हमने यह image select कर लिया अब इस image के उपर हम anti-aligns को use करेंगे कि anti-aligns किस तरह बर करता है मैंने यहां पर कोई भी color कर रहा हूँ like this मैंने यह color किया anti-aligns को मैंने off किया और मैंने यहां पर फिर से color apply कर दिया अब हम जूम करते हैं और आप जूम करके देखें तो आपको जब मैंने anti-aligns को जो है वो चेक करके के मैंने apply किया था ठीक है तो आपको यहां पर point आना शुरू हो गए है आपका brush जो है वो जगा जगा पर अपने points दे रहा है और उसके edges आपको clear नदर आ रहे हैं जब हमने anti-aligns को off करके हम लोगों ने color किया था तब उसके अंदर इस तरह की हमारे पास कोई भी problem नहीं आई है तो आज के लिए guys इतना ही आपको I think आपको अच्छे तरीके से पतला के हो कि कि आपने color replacement tool को किस तरह apply करना है उसकी क्या-क्या properties है इंशाला आपको बहुत स्यादा helpful आप उसके उपर color replacement यूज कर सकते हैं तो मुझे दीजिए जादत अपनी दोआ में याद रखिएगा अल्ला आफिस